Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीजों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूं उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूं। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 21.82 पे काम करता हुआ इंडिया विक्स नजर आ रहा है। 0.17 मामूली बढ़त है, बहुत बड़ी चीज नहीं है, मामूली बढ़त देखने को मिल रही है। लेकिन Nifty 50 और bank Nifty में काफी शानदार रिकवरी बोल सकते हैं। 11,878 के ऊपर में Nifty काम कर रहा है एंड Nifty future आपको 132 पॉइंट्स के एडिशन के साथ में लगभग लगभग 11,900 के आसपास में काम करता हुआ नजर आ रहा है। अच्छी रिकवरी है, लेकिन थोड़ा सा यहां पे डाइवर्जेंस, डाइवर्जेंस नहीं बोल सकते, लेकिन कमजोरी दिख रही है इसके अंदर में। चार्ट के ऊपर मैं डिस्कस करेंगे किस कमजोरी को लेके मैं बात कर रहा हूं और समझने की कोशिश करेंगे कि Option Chain के अंदर में क्या फॉर्मेशन हो रहा है या किस तरह का शिफ्ट देखने को मिल रहा है। पर पहले समझ लेते हैं आज के दिन के ट्रेड को। सो दोस्तों, आपको याद होगा मैंने शेयर किया हुआ था कि एक ओपन पोजीशन है मेरी Nifty की, मैंने ओपन पोजीशन रखी हुई थी 11,900 का कॉल हमने इसमें बाय किया था। एवरेज में 75.5 के आसपास हुआ था, लेकिन वहां पे 67 में हमने उसे स्क्वायर ऑफ कर दिया।
Though it went up till 87 after that, but वहाँ पे लॉस बुक हुआ हमारा। सेकंड ट्रेड जो आज के दिन में मैंने इनिशिएट किया था 24,100 पी का इनिशिएट किया था, 342 पे हमने बाय किया, 362 पे उसे स्क्वायर ऑफ मतलब टीएसएल हिट हुआ, बाद में it went up to 400 and plus, but वहाँ पे 1000 मामूली सी प्रॉफिट हुई। And then after that again we initiated 324 24,100 P, लेकिन जिस तरह से मार्केट ऊपर नीचे कर रहा था 307 का स्टॉप लॉस हिट होता हुआ नजर आया। सो ओवरऑल कुछ लास्ट कुछ दिन के अंदर में वी कैन सी कि थोड़ा सा you know 4 से 5 ऐसे ट्रेड्स गए जहां पे लॉस थोड़ा सा बुक हुआ है, बट मार्केट उस हिसाब से रिएक्ट कर रहा है फिलहाल, और ये रिएक्शन नवंबर तक एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। मैंने अपने पहले वीडियोज में भी डिस्कस किया था। तो अभी हम इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास में काम कर रहे हैं, तो इस तरह का रिएक्शन देखने को मिलता है मार्केट से। अगर आप हमारे प्लैटिनम मेंबर्स हैं तो आपको ये सारे कॉल्स, ये सारे ट्रेड्स आपको आपके व्हाट्सएप पे मिल रहे होंगे। अगर व्हाट्सएप पे नहीं मिल रहे हैं तो 8291802926 के ऊपर में आप व्हाट्सएप करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। चलिए देखते हैं आने वाले वीक के अंदर में Nifty 50 और बैंक Nifty के हिसाब से परफॉर्म कर सकता है। बात करेंगे Nifty 50 के बारे में, और मैं बात कर रहा था कि जिस तरह से कैंडल स्टिक्स बन रहा है, जिस तरह से पैटर्न्स बन रहे हैं Nifty 50 का, उसके बारे में कि कैसे काम हुआ आज दिन भर में। सो स्टार्टिंग करेंगे आज का दिन की जो शुरुआत हुई थी। आज देखिए वहां से पहला कैंडल आपका रेड कैंडल था, दूसरे कैंडल तीसरे कैंडल में ही पूरी रिकवरी हुई। वी वेंट अप, थोड़ा ऊपर गए, लेकिन फिर उसके बाद में एकदम थकान वाला काम होता रहा और उस हाई को भी हमने फिर दिन में टच नहीं किया। अगर इसे सही ढंग से देखा जाए तो क्या है एग्जैक्टली? सही ढंग से देखा जाए तो एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर में हम काम करते रहे। भले देखने के लिए हम 100 प्लस पॉइंट्स के ऊपर में काम कर रहे हैं, लेकिन गैप अप ओपनिंग उसके अंदर में हुई और इस गैप अप ओपनिंग होने के बाद में आपको एक कंसोलिडेशन देखने को मिला हुआ है। दो चीजें पॉसिबल हैं कल के दिन में, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। बट फिलहाल जिस तरह से काम हुआ है उस काम को आप ये मान के चलिए कि पॉजिटिव वे में ही काम हुआ है। कल के ट्रेंड लाइन के हिसाब से उसे हमने तोड़ा नहीं है अभी तक, तो एक पॉजिटिव वे में ही काम होते हुए नजर आया है। कल ब्रेकआउट हो सकता है या नहीं हो सकता, उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। एक बार देख लेते हैं चार्ट पे कैसा डेली कैंडल पे बना हुआ नजर आ रहा है हमें। यहाँ पे क्लियर कट दिखाई दे रहा है, एक डोजी फॉर्म हो रहा है। यहाँ पे क्लियर कट आज का कैंडल डोजी फॉर्म होते हुए नजर आया हुआ है। आपको भी मालूम है डोजी क्या होता है, इनडिसीजन इसकी बात होती है, कंफर्मेशन नहीं होता है, ना ही बायर्स एक्टिव दिखते हैं ना ही सेलर्स एक्टिव दिखते हैं। ये कैंडल आपको, ये जो रैली है ये क्लियर कट 11,900 के आसपास में रेजिस्टेंस दिखा रही है और नीचे की तरफ 11,800 के आसपास में सपोर्ट दिखा रही है। कल के लिए ये दो लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी रीजन की वजह से हम गैप अप कर जाते हैं, gap opening, gap up opening हो जाती है हमारी, 11,900 हम तोड़ के निकल जाते हैं, तो डेफिनेटली आप 11,000, माफ करिए 12,000 के आसपास में जाते हुए कल के दिन में ही नजर आ सकते हैं। लेकिन अगर गैप अप हुआ, सस्टेन नहीं हुआ, तो वापस से 11,850 के आसपास में सपोर्ट आते हुए नजर आ सकता है। सो, करना क्या है, बाय ऑन डिप्स, बहुत दिनों से हम लोग बात कर रहे थे, बाय ऑन डिप्स का स्ट्रेटजी रखी है अभी भी, यहाँ पे अभी भी बाय ऑन डिप्स का ही स्ट्रेटजी होना चाहिए। कॉन्ट्रा कॉल लेने की मैंने कोशिश की थी जो कि बैंक Nifty में की हुई थी, सो, फिलहाल Nifty के अंदर में बाय ऑन डिप्स का ही एक रणनीति रखने काम करना चाहिए। थोड़ी सी एक जो यहाँ पे कमजोरी नजर आ रही है, मैं उसके बारे में बात कर लेता हूँ। इफ यू कैन रिकलेक्ट, इसे हम कंपेयर करेंगे bank Nifty के साथ में। और जब bank Nifty की आप बात करते हैं तो bank Nifty 24,200 के आसपास में गया था एंड then वहां से फॉल होते हुए नजर आया हुआ है। सेम वे Nifty 12,000 के आसपास गया था, उसके ऊपर गया था और वहां से फॉल होते हुए नजर आया। bank Nifty ने पिछले दो दिनों के अंदर में पूरा ये 1000 फॉल रिकवर कर लिया है, लेकिन Nifty ने अभी रिकवरी नहीं की है। सो लैगिंग बिहाइंड बोला जा सकता है। Nifty के अंदर में कमजोरी देखी जा रही है, फिलहाल चार्ट्स पे वो क्लियर है। 11,800, 11,900 इंपॉर्टेंट जोन है। थोड़ा सा बढ़ाना चाहें, बड़ा जोन करना चाहें तो 11,950 से लेके 11,750 का लेवल के बारे में हम बात कर सकते हैं। यहाँ पे Option Chain रिफर कर लेते हैं। Option Chain में क्या दिखाई दे रहा है, जिस तरह से आज दिन भर के अंदर में काम हुआ है, डेफिनेटली प्लस पॉइंट था, तो हमें राइटिंग देखने को मिलेगी पुट के अंदर में और हमें लॉन्ग्स बनते हुए नजर आएंगे कॉल के अंदर में। ये नॉर्मल सिचुएशन है और वैसा हुआ है। 11,873 पे हमने क्लोजिंग दी है। लेट्स टॉक अबाउट गुड या बढ़िया ओपन इंटरेस्ट कहां पे बिल्डअप है। कल भी हमने डिस्कस किया था इसके बारे में। 12,000 का ओपन इंटरेस्ट पे 41,334 का ओपन इंटरेस्ट है फिलहाल। 12,000 स्ट्राइक की बात कर रहा हूं मैं। 34,988 के ऊपर मैं 12,200 का जो बात कर रहे हैं स्ट्राइक के ऊपर में 34,200 का ओपन इंटरेस्ट है। 43,746 का ओपन इंटरेस्ट आपको 12,500 पे देखने को मिल रहा है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कंसीडर करना है, आज के दिन में कंसीडर कर सकते हैं इसे, क्योंकि एक्टिविटी भी देखने को मिल रही है और हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट आपको 12,500 पे हुआ है। 12,200 के नीचे हर लेवल पे राइटिंग हुई है, लेकिन 12,200 के ऊपर, 12,200 के ऊपर हर लेवल्स के ऊपर में लॉन्ग्स बनते हुए नजर आए हुए हैं। एडिशन सबसे ज्यादा एक्टिविटी आपको राइटिंग 12,200 पे देखने को मिल रही है, यानी ट्रेडर्स अभी भी ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 12,200 नहीं टूटेगा। ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट है। अभी भी वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं 12,200 नहीं टूटेगा, यानी अगर इसको दूसरे ढंग से देखें तो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि शायद हम 12,150 तक आ सकते हैं, 180, 190 तक आ सकते हैं। एक मिनट के लिए, एक दस मिनट के लिए 12,200 के ऊपर जाएं, लेकिन टिकेगा नहीं, एक्सपायरी उसके नीचे ही होगी। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 12,500 पे है और एक्टिविटी 12,200 में कॉल में देखने को मिल रही है। पुट साइड में देखिए, कल के दिन में 11,700 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट था। क्या आज भी 11,700 पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है? बिल्कुल नहीं। शिफ्ट होता हुआ नजर आ रहा है, शिफ्ट इन रेंज देखने को मिल रहा है in the change of direction, मतलब मार्केट ऊपर जा रहा है और नीचे की तरफ से बेस भी शिफ्ट होता हुआ नजर आ रहा है, जो कि 11,700 से 11,800 पे आ गया है। कहने का मतलब बहुत सिंपल है, जो आज मूव हुआ है वो डेटा से प्रॉपरली सपोर्टेड है, सपोर्ट होके वो मूव होते हुए नजर आया है। कंप्लीट पूरी तरह से यहाँ पे आपको राइटिंग देखने को मिल रही है पुट साइड के अंदर में, और वो जिस तरह से हमने ग्रोथ किया, जिस तरह से आज पॉइंट एडिशन किए, वो लाजमी था कि वो होना ही है। सो, नीचे जाते समय 11,800 आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। ब्रेक नहीं होना चाहिए, अगर ब्रेक होता भी है तो 11,750 से लेके 11,700 एक बाइंग जोन है अगर किसी न्यूज़ के चलते हुए, क्योंकि रिजल्ट सीजन है, अगर कहीं कुछ झटका लगा किसी कंपनी को, किसी बड़े हैवी कंपनी को, तो वहाँ पे आपको एक बार झटका देखने को मिल सकता है Nifty के अंदर में, या बैंक Nifty से रिलेटेड हुई तो देखने को मिल सकता है। तो तैयारी रखिए बाय ऑन डिप्स के लिए। ऊपर की तरफ से टारगेट आपको रखना है, इस वीक में नहीं तो नेक्स्ट वीक के अंदर में 12,200 प्लस का रेंज देखा जा सकता है Nifty के अंदर में। सो दोस्तों ये बात हो गई Nifty के बारे में। बैंक Nifty के बारे में थोड़ी देर बाद में एक वीडियो अपलोड करेंगे, जो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके या कार्ड के ऊपर में क्लिक करके उसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। नाइन ओ क्लॉक के बाद में आपको वो वीडियो भी देखने को मिल जाएगा। So guys thank you very much for watching this video. Hope ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा। In case if you have any kind of feedback please feel free to mention it in the comment box. Hope आने वाला वीक आपके लिए जोरदार हो और ये एक्सपायरी के अंदर में आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.